नमस्कार, मैं हूं अर्जिता मिश्रा और स्वागत है आपका India Public Khabar की स्पेशल बुलेटिन में, जिसमें हम आपको रूबरू कराते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से विस्तार से। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। तेज गति भुगतान और आसान उपयोग की वजह से भारत का यूपीआई दुनिया भर में लोकप्रिय हो रहा है। सिंगापुर के पे नाउ और भारत के यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यानी यूपीआई के बीच मंगलवार को सीमा पार कनेक्टिविटी लॉन्च हो गई। भारत के पीएम नरेंद्र मोदी और सिंगापुर के पीएम हेसिन लूंग इस मौके पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शुभारंभ के साक्षी बने। इस दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा कि यूपीआई PayNow लिंकेज भारत और सिंगापुर के बीच इसकी शुरुआत दोनों देशों के नागरिकों के लिए एक उपहार है, जिसका वो बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। मैं इसके लिए भारत और सिंगापुर दोनों के लोगों को बधाई देता हूं।
भारत और सिंगापुर की मित्रता बहुत पुरानी है। समय की कसौटी पर हमेशा खरी उतरी है। हमारे पीपल टू पीपल रिश्ते इसका मुख्य आधार है। यूपीआई पे नाउ लिंक का लॉन्च आज दोनों देशों के नागरिकों के लिए एक ऐसा उपहार है जिसका वे उत्सुकता से इंतजार कर रहे थे। मैं भारत और सिंगापुर के लोगों को इसकी बहुत बहुत बधाई देता हूं।
इसी बीच केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने मंगलवार को कहा कि नागा शांति वार्ता चल रही है और उम्मीद है कि पूर्वोत्तर राज्यों में स्थायी शांति लाने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा की गई पहल रंग लाएगी। उन्होंने तुएनसांग में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि 2014 से पहले Nagaland फायरिंग बम धमाकों से ग्रस्त था। 2014 के बाद पीएम मोदी ने शांति समझौते पर हस्ताक्षर कर नागा शांति वार्ता को आगे बढ़ाया। आज Nagaland विकास की दिशा में आगे बढ़ गया है। चुनावी रैली को संबोधित करते हुए शाह ने कहा कि पूर्वी Nagaland के विकास और अधिकारों से जुड़े कुछ मुद्दे हैं जिनका विधानसभा चुनाव के बाद समाधान किया जाएगा। ये कहते हुए कि पूर्वोत्तर में उग्रवाद कम हो रहा है, उन्होंने दावा किया कि भाजपा शासन के तहत इस क्षेत्र में हिंसक घटनाओं में कमी आई है।
मैं आप लोगों को आज यहां पर 2014 के पहले के Nagaland की याद दिलाना चाहता हूं। यहां पर रक्तपात, गोलीबारी, बम धमाके, Insurgency, इससे Nagaland त्रस्त। मोदी जी ने प्रधानमंत्री बनने के बाद पीस एकॉर्ड साइन कर कर नागा पीस टॉक को आगे बढ़ाया और आज Nagaland कई ज्यादा मायने में बहुत अच्छी शांति के साथ डेवलपमेंट की दिशा में आगे बढ़ा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने के आरोप में Congress नेता पवन खेड़ा के खिलाफ Varanasi में एफआईआर दर्ज की गई है। वहीं अब उनके बयान पर Uttar Pradesh के उप मुख्यमंत्री Keshav Prasad Maurya ने पलटवार किया है। मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए मौर्य ने कहा कि देश ये जानता है कि पीएम मोदी के परिवार का कोई ना कोई Congress नेता समय समय पर अपमान की बात करता रहा है। देश की जनता Congress को माफ नहीं करेगी। आने वाले वक्त में Congress को जनता अपने वोट के माध्यम से जवाब देगी। वहीं उन्होंने राहुल गांधी के भारत जोड़ो यात्रा पर निशाना साधते हुए कहा कि अभी UP में Congress का एक सांसद है और Congress के नेता ऐसा ही बयान देते रहे तो आने वाले वक्त में एक भी सांसद नहीं बचेगा।
देखिए, Congress का हाजमा बिगड़ गया है और माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और उनके परिवार के प्रति समय समय पर कोई न कोई बड़ा कांग्रेसी नेता इतने अपमान भरे वचनों का प्रयोग करते हैं, जिसके लिए मैं यह मानता हूँ कि देश की जनता उन्हें माफ़ नहीं करेगी।
क्या आप इसको पॉलिटिकल बयानबाजी मानते हैं या आप?
अब इसको मैं यह मानता हूँ कि जाको प्रभु दारुण दुख दीना ताकि मति पहले हर लीना। मोदी जी को गाली देंगे और देश की जनता का आशीर्वाद मांगेंगे। देश की जनता मोदी जी के साथ है और मोदी जी के प्रति अपशब्दों का प्रयोग करेंगे, उनके माता पिता जो इस धरती पे हैं ही नहीं उनके प्रति ऐसे शब्दों का प्रयोग करेंगे तो इसकी सज़ा जनता की अदालत में जनता देगी।
बढ़ते अगली खबर की तरफ। तुर्की में आए विनाशकारी भूकंप ने हजारों लोगों की जान अब तक ले ली है। इस वक्त तुर्की कठिन दौर से गुजर रहा है। वहीं तुर्की में आई आपदा को देखते हुए भारत ने भी Operation Dost चलाया। इसी कड़ी में भारतीय सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने साठ पैरा फील्ड अस्पताल के अधिकारियों को सम्मानित किया, जो भूकंप प्रभावित तुर्की से सफल संचालन के बाद भारत लौटे। अधिकारियों को बधाई देने के बाद जनरल पांडे ने कहा कि हमें गर्व है कि 60 पैरा फील्ड अस्पताल मानवीय सहायता और आपदा राहत कार्यों के हिस्से के रूप में अपने मिशन और उन्हें सौंपे गए कार्य की सफल उपलब्धि के बाद भारत वापस लौट आए हैं।
Proud that 60 Parafield Hospital have returned back to India after successful accomplishment of their mission and tasks assigned to them as part of the humanitarian assistance and disaster relief operations. The hospital was mobilized at a short notice of six hours and was moved to Turkey and they landed there at Adana airfield on the 8th February. And within a short period of time, they established a 30 bedded field hospital at Iskenderun in the Hatay region of Turkey.
दूसरी तरफ महाराष्ट्र की राजनीति में शिवसेना के नाम और चिन्ह की लड़ाई अब Supreme court जा पहुँची है। चुनाव आयोग के फैसले के खिलाफ Uddhav Thackeray पक्ष Supreme court पहुँचा है। मंगलवार को Uddhav Thackeray के वकील ने Supreme court से इस मामले में तत्काल सुनवाई करने की अपील की थी। Supreme court का कहना है कि वो कल यानी 22 फरवरी को शिवसेना के उद्धव गुट की याचिका पर सुनवाई करेंगे। Supreme court का कहना है कि वो कल यानी 22 फरवरी को शिवसेना के उद्धव गुट की याचिका पर सुनवाई करेगा। Supreme court में Uddhav Thackeray की ओर से वरिष्ठ वकील डॉक्टर अभिषेक मनु सिंघवी पेश हुए हैं। Uttar Pradesh में बजट सत्र की शुरुआत हो चुकी है, जिसके बाद से ही सपा प्रमुख योगी सरकार पर हमलावर है। Akhilesh Yadav लगातार प्रदेश सरकार को किसानों, युवाओं पर लॉ एंड ऑर्डर के मुद्दे पर घेर रहे हैं। इसी क्रम में एक बार फिर Akhilesh Yadav ने सरकार पर तंज कसा है। पत्रकारों के सवालों का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि सरकार में मंदिर क्या, जो चाहे वो बना दे, सवाल यह है कि जनता को क्या मिल रहा है। पूर्व मुख्यमंत्री ने कैंसर की वजह से अपना दल सोनेलाल के विधायक राहुल प्रकाश कोल के निधन का जिक्र करते हुए कहा कि आज कैंसर की वजह से कितने लोगों की जानें जा रही हैं। अगर आप यानी bjp कैंसर इंस्टीट्यूट नहीं बनाएँगे, आप अस्पताल नहीं बनाएँगे, आप सरकार के लोग हैं, खुद अपना मंदिर बनाना चाहते हैं। हालाँकि उन्होंने ये स्पष्ट नहीं किया कि वो किस मंदिर के बारे में बात कर रहे हैं।
वो क्या सरकार में है, मंदिर क्या फाइव स्टार होटल बना दे? और सरकार में जो चाहेंगे वो बनाएँगे। सवाल ये है कि जनता को क्या मिल रहा है। आज चिंता व्यक्त की एक विधायक की मृत्यु हो गई, नया विधायक था, कम उम्र का था, हो सकता है उसके जीवन में अगर रहता तो न जाने कहाँ पहुँचता। उसके पिताजी सांसद Samajwadi party से रहे और दलों से भी रहे। वो किसकी वजह से उसकी जान चली गई? कैंसर की वजह से। आज कैंसर की वजह से कितने लोगों की जान जा रही है। आप कैंसर इंस्टीट्यूट नहीं बनाएँगे, आप अस्पताल नहीं बनाएँगे, आप सरकार के लोग हैं, खुद अपना मंदिर बनाना चाहते हैं।
Samajwadi party के नेता शिवपाल यादव ने UP सरकार पर निशाना साधा और प्रदेश में चल रही परियोजनाओं और योजनाओं में हुए पूंजी निवेश के बारे में विस्तृत रिपोर्ट सार्वजनिक करने की मांग की। शिवपाल ने कहा कि निवेश 9 साल से आ रहा है तो सरकार इसकी सूची जारी करे। साथ ही नौजवानों को रोजगार देने की भी उन्होंने मांग की। सरकार पर आरोप लगाया कि मौजूदा सरकार कोई काम नहीं कर रही है।
देखिए, निवेश नौ साल से आ रहा है तो उसकी सूची जारी होना चाहिए था कहाँ कहाँ पर फैक्ट्रियाँ लगी हैं, कहाँ कहाँ रोजगार मिला है। और मेरी तो मांग है कि नौजवानों को रोजगार मिलना चाहिए और अभी तक तो नौजवानों को रोजगार मिला नहीं है।
बढ़ते अगली खबर की तरफ, जहाँ मेघालय में विधानसभा चुनाव को लेकर लगातार राजनीतिक दलों के बीच वार पलटवार का दौर जारी है। मेघालय में विधानसभा के चुनाव होने हैं, ऐसे में तमाम राजनीतिक दल वहाँ प्रचार प्रसार में जुटे हुए हैं। इन सबके बीच Congress मेघालय में दम दिखाने की कोशिश कर रही है। Congress के लिए Sachin Pilot आज मेघालय में चुनाव प्रचार करने पहुँचे। इस दौरान पायलट ने कहा कि जनता जानती है Congress ने नए लोगों, शिक्षित लोगों और महिलाओं को मौका दिया है। लोगों को हमारे घोषणा पत्र पर भरोसा है। मेघालय एक नई शुरुआत का गवाह बनेगा। Congress यहाँ पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाएगी।
पाँच साल में यहाँ पर bjp, एनपीपी, यूडीपी का सरकार था, पाँच साल काम किया। अब चुनाव के टाइम सब अलग अलग हुए हैं, आप लोगों पे आरोप लगा रहे हैं। जनता सब देख रही है। Congress party ने नए लोगों को मौका दिया है, पढ़े लिखे लोगों को मौका दिया है, महिलाओं को मौका दिया है। हमारे मैनिफेस्टो पर लोग विश्वास कर रहे हैं और मुझे लगता है कि एक नई शुरुआत यहाँ पर होगी और मेघालय में Congress party की सरकार बनेगी।
इस बीच राष्ट्रीय जाँच एजेंसी एनआईए की ओर से गैंगस्टर टेरर फंडिंग मामले में Uttar Pradesh, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, चंडीगढ़, पंजाब, गुजरात और मध्य प्रदेश में एक साथ छापेमारी की जा रही है। बताया जा रहा है कि कुल 70 ऐसे लोकेशन हैं जहाँ पर एनआईए की छापेमारी चल रही है। ये छापेमारी गैंगस्टर और उनके करीबियों के ठिकानों पर हुई है। जानकारी के मुताबिक एनआईए की ये छापेमारी गैंगस्टर और तमाम राज्यों में फैले उनके सिंडिकेट को लेकर की जा रही है। एनआईए की ओर से इससे पहले पिछले साल के आखिर में भी दिल्ली एनसीआर समेत देश के कई राज्यों में एक साथ छापेमारी हुई थी। UP में जिन जगहों पर छापेमारी चल रही है उसमें Lucknow, पीलीभीत और प्रतापगढ़ भी शामिल है। इधर Joshimath में जमीन धंसने और दीवार दरकने के बाद पूरे इलाके के अस्तित्व पर खतरा मंडराने लगा है। वहीं अब Joshimath बद्रीनाथ हाईवे पर दरारों ने प्रशासन की मुश्किलों को और बढ़ा दिया है। दरअसल बद्रीनाथ हाईवे पर Joshimath मारवाड़ी के बीच सड़क में कुछ नई दरारें आई। संबंधित अधिकारियों को मौके पर भेजा गया है। वहीं अधिकारियों का कहना है कि जानकारी मिलने पर जाँच की जा रही है। इसी के साथ इस स्पेशल बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की खबरें अभी बाकी है, इसलिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएँ ताकि चैनल से जुड़ी सारी लेटेस्ट अपडेट्स आप तक वक्त से पहुँच पाए।